सब्सक्राइब कीजी टेक्निकल पिलानी यूटूब चैनल को और साथ में बैल आइकन को भी तबाईए ताकि लेटेस टेक्निलोजी वीडियो आप देख पाए सबसे पहले दोस्तो बहुत बार आपने फ्लिपकार्ट से ओनलाइन शॉपिंग तो की ही होगी अगर आपको फ्लिपकार्ट से खरीदे वे प्रोडक्ट को रिटन करना नहीं आता है तो इस वीडियो के साथ बने रहे हैं हेलो और नमस्कार दोस्तो मैं हूँ विवान और आप देख रहे ह है टेक्निकल पिलानी तो देर ना करते वे चले शुरू करते हैं तो सबसे पहले देखिए दोस्तों यहां पर हम फ्लिपकार्ट एप्लिकेशन को खोलते हैं को खोलने के बाद यहां पर ठेलाइंट क्लिक करते हैं और माय ओर्डर्स पर क्लिक करते हैं कि माई ओर्डर स्पेट क्लिक किया अभी थोड़ा लोडिंग रहा है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने उपर उपर एक मेसेंजर बैग है जो कि कल मंगवाया था मैंने फिलिप कार्ड से आज मैं इसे रिटन करने वाला हूं तो मैं रिटन पे क्लिक करता हूं आपके मोबाइल में भी फ्रेंड्स ऐसा ही दिखेगा जैसा मेरे मोबाइल में आ रहा है यह 515 रुपया का बैग है इसे मैं रिटन करता हूं यहाँ पर पहला आप्शन दिया गया है रिजन फॉर रिटन इस पर मैं क्लिक करता हूं क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं इसू ल पूर क्वालिटी और मैं कमेंट में लिख देता हूं रिफंड कमेंट में मैंने रिफंड लिखा और इसे कंटिन्यू कर देता हूं करने के बाद यहां पर आप देख सकते हूं ऑपर option दे रखा है what do you want in return यहां पर मैं click करता हूं और refund पे click कर देता ह zoo मैंने refund पे click कि किया तो अप देख सकते दोस्तों यहां पर मैंने phone page से payment किया था तो यहां पर और ओर जिनल पेइमेंट पोड पर मैंने क्लिक किया तो मेरे जो पैसे हैं मुझे फॉन पर पर के अंदर लेने हैं तो यहां पर मैंने क्लिक किया और confirm return पर क्लिक करता हूं यह देखे दोस्तों यहां पर मेरा return request successfully लग चुका है यह अप्रोवड के हो चुका है अब इसके बाद देखे दोस्तों यहाँ पर नीचे दे रखा है refund will be transferred to your original payment mode जहां से मेरा payment हुआ था वहीं पर मेरे पैसे दो दिन के अंदर अदर आ जाएंगे और यह दोस्तों दो दिन के अंदर नहीं आएंगे आपको 2-3 घंटे अंदर अंदर आपको अपने पैसे मिल जाएंगे और आपका समान वापस चला जाएगा तो दोस्तों इसी तरह से हम flip card से किसी भी product को return कर सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में लगे बेल आइकन को जरूर दुबा दे